दोस्तो आजकल के समय में हर कोई खूबसूरत दिखना चाता है और खूबसूरती चेहरे पर जलके तो उसकी परसनल्टी में चार चान लग जाता है तो अगर चेहरे पर आपके दाग गब्बे हैं पिंपल्स हैं तो आपकी खूबसूरती का कोई मायन नहीं रखता है फिर आप अपने चेहरे के काले बन के साथ साथ अपने चेहरे के काले बन को दूर कैसे करें और अपने चेहरे का काला बन कैसे दूर करें चेहरे के दाग दब्बों को दूर करने का एक ऐसा बहते हिन गरेलू नुस्का लेकर आया हो जिसकी मज़द से आप अपने चेहरे को बिल अब जो हमें दूसरी चीज जो इसमें चाहिए हमें चाहिए हल्दी तो अपने चेहरे के दाग दब्गों को मिटाने के लिए हल्दी काफी परचलते हैं जो कि हल्दी में एंटी बैक्टीरियल गुन होते हैं और ये पिंपल्स प्यादा कने वाले किटाणूं को मारती है तो इसमें हम हल्दी की चुटकी वर महत्रा रखेंगे अब देखें अब हमें लेना है मुलतानी मिट्टी तो अब तो देखें बजार में मुलतानी मिट्टी वही पाउडर फॉम में आने लग लग लिए मुलतानी मिट्टी का प्रयोग बहुत समय से किया जा रहा है तो अब देखे, अब हमें इसमें चाहिए गुलाब चल, आपने देखा हुआ कि चेहरे की गंदगी को साफ करने के लिए लोग गुलाब चल का प्रयोब करते हैं, और जो आखों में गंदगी चली जाती है और आखों में भी इसको ढालते हैं, तो अब हम इसको चेहरे पर अरुवेद में बताई गया है क्योंकि यह गुलाबचल गुलाब की पंक्ड़ियों से बना हुआ होता है तो इसमें देखिए दो से तीन चम्मच मैंने गुलाबचल की एड़ कर लिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह फेस पैक बना लेंगे इसको अच्छे से मिक्स करने पर आपका यह फेस पैक बन जाए है तो यह फेस पैक आपके चेहरे के पुराने से पुराने काले बन और आपके चेहरे को दूर जैसा गोरा करतेगा चेहरे के दार दब्ब विंकल्स को खतम कर देगा जैपनीज सीग्रेट्स यह यह जापान के लोग बहुत ही इंटेलियंट और इसमार्ट होता है आपने देखा होगा कि जापान के लोग कितने सुंदर होता है वो अपनी खुबसूरती गराज किसी और को नहीं बताते क्योंकि वो स्वारती हैं लेक आप अपने चेरे के दाग दब्र को दूर करके चेरे को गोरा और घहती सुंदर बना सकते हैं अब यह देखे अच्छे से मिल्स हो गया है अब इसको अब चेरे पर एपलाई कर रहे हैं तो इसमें जो हमने बेकिंग पादर जो लिया है वे करेगा किया हमारे चेरे पर जो कि जिन लोगों की skin oily होती है उसके तेल को सौप लेगा और तुचा को नरम और मुलायम करतेगा और healthy pimples पेगा करने वाले किटानों को मार देगी तो देगे जब अपने ऐसे हातों से जब आप रगटते हुए आपके पूरे चेहरे पर ये पेश्ट लग जाए तो इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ दीजिए फिर आपको 10 मिनट के बाद अपने इन हात को इस तरीके से रगड़ी है ये देगे मैं गीले पर ही रगट रहा हूं लेकिन आप जब ये 10 मिनट में सूख जाए फिर इसके रगड़ी है तो देगे रगड़ने से होगा क्या जो आपके पिंपल्स होंे जड़ जाएंगे आपके पिंपल्स वहां से के चिकिन पॉक्स क में आसानी से मिल जाएंगे तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजे और सेयर कर दीजे वाटसर फेस्बूक पर तो देखे जब आप इसको सूखने पर रगड़ लें तो फिर आप नॉर्मल पानी से अपने चेरे को वास कर लीजे और ऐसा अफ्ते बर करते हैं तो आपके चेरे पर एक भी दाग नहीं बचेगा और आपका चेरा बेहदी खुपसूरत और गोरा हो जाएगा तो वीडियो कैसा लगा लाइक कर दीजे से अगर दीजे वाटसर फेस्बूक पर तो चलते हैं नेक्स्ट टूडियो आपसे मिलत बाइ बाइ